देश्वा प्रदेश की सियासत में पांच साल पहले वर्ष 2014 में राश्ट्रिय दलो, भाजपा वा कॉंग्रेस का जो दौर शुरू हुआ था वह अब 2020 आते आते बदलता नजरा रहा है कमो बेश महराश्ट्र, हर्याणा वा जारखंड विधान सभा के नतीजे तो कुछ ऐसा ही इशारा कर रहे है जारखंड के नतीजे यूपी के शेत्रिय दलो के लिए नई उमीद लेकर आए है सपा वा भसपा के साथ कॉंग्रेस को नई आस नजराने लगी है वर्ष 2014 में केंदर में नरेंदर मोधी के प्रधान मंतरी बनने के बाद से ऐसा लगा की देश में दो पाटियों का वर्चस्व रहेगा कॉंग्रेस केंदर की सत्ता से बेदखल होने के बाद राज्यों में भी कमजोर होती गई लेकिन वर्ष्ट 2018 के बाद से ही भाजपा को शेत्रिय दलों से चुनौतिया मिलनी शुरू हो गई है शेत्रिय दल एक बार फिर मजबूती से उभर रही है कॉंग्रेज इन शेत्रिय दलों से गठ जोड कर पुराना वर्चस्व हासिल करने में काम्याब हो रही है महराष्ट्र में जहां NCP वाशिव से न मजबूत हुई है वही करनाटक में जनता दल सेक्यूलर का भी दबदबा रहा हर्याणा में जन नायक जनता पार्टी में नए सीरे से सूबे की सियासत में पैर जमाए तो आंदरप्रदेश में शेत्रिय पार्टी की ही सरकार बनी महराष्ट्र में पहले NCP और जहारखण में अब JMM के सियासी तोर पर मजबूती से उभरने पर UP में समाजवादी पार्टी वा कॉंग्रेज उत्साहित है समाजवादी पार्टी विभिन मुद्दों को लेकर सरकार पर लगातार हमलावर है वहीं विधायकों के आसंतोष के मुद्दे पर भी सरकार को निशाने पर लिया जा रहा है ऐसे में जार्खन में हेमंत सोरेन के नित्रित्र में सरकार बनने का रास्ता साफ होने से सपा भी उत्साहित है वहे खुद को राश्ट्रे कॉंग्रेस पार्टी और जार्खन मुक्ती मोर्चे की तरच पर यूपी में राश्ट्रे पार्टियों के विकल्प के रूप में देख रही है। सरकार की संवेदर हींता के खिलाफ लगातार संगर्श कर रहे हैं।